पुजिर जेओ कटनी से सुरूती जैन पोच रही है महारासी मेरा प्रश्ण है कि हम लोग हिंदू धर्म के बारे में बहुत कुछ जानते हैं पर हमारे दोस्त जैन धर्म के बारे में नहीं जानते हैं पर वो लोग हमारे धर्म के बारे में जानना चाते हैं पर हम उन्हें सही तरीके से समझा नहीं पाते हैं तो हम उसके लिए क्या करें लेखिए जैन धर्म के आधार भूद बातों को खुद पढ़िये जानिये और लोगों को बताईए देखिए जैन धर्म के विशे में अगर कोई भी बेक्टी बोलता है तो अत्यन्त संचेप में कुछ बाते में आप सबको बताता हूँ इसे थोड़ा आप लोग ध्यान से सुनियेगा और ये सब तक पहुँचा देजेगा जो विशे है आज जैन धर्म का परचे किशी को आपको देना है तो जैन धर्म का परचे कैस से दे तो सबसे पहले जैन धर्म भारत का एक प्राचीन तम धर्म है और ये एक ऐसा धर्म है जो आत्मवादी धर्म है जिस धर्म में इश्वर के कर्तित की कोई मानिता नहीं है जैन धर्म के अनुशार हर आत्मा ही परमात्मा है अप्पा सो परमप्पा जब तकवा बिकारों से ग्रसित होता है आत्मा होता है और बिकार मुक्त होते ही परमात्मा होता है हर आत्मा में परमात्मा बनने की शक्ति है उस शक्ति के अभिवेक्ति करके वह परमात्मा बन सकता अपने बिकारों को दूर करके इस संसार में रहने वाले प्राणी के बंधन का कारण है वो राग देश मोहों के कारण संसार में बंधता है और इस बंधन को सम्मेक दर्सन, सम्मेक ज्ञान और सम्मेक चारित से काटता है सची शद्धा से, सची ग्यान से और सदाचरन से अपने बंधन को काट सकता है जहें धर्म में किसी भी प्रिकार के कर्म कांड को और अंदर विश्वास को कोई स्थान नहीं दिया गया जहिए धर्म बिशुद्द दिया कर्म सिध्धान्त पर बिश्वास करने वाला धर्म है और बड़े बग्यानिक तरीके से अपनी मूर भूत बात को समझते हैं हमारे जीवन के कल्यान के लिए हमें सजाचार अपनाने की प्रेड़ना दी गई है अहिंसा, सत, अचवर, ब्रमचर और अपरिग्र, रूप पांच ब्रतों का पालन जैन धर्म का मूल उतता है जो बैक्तिन ब्रतों का जितने इस्तर पर पालन करता है वो उतना ज़्यादा सुखी होता है इसी प्रकार जैन जीवन सहली में हमारे खान पान पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है, खान पान की सुद्धी होनी चाहिए, सात्रिक का के साथ साकाहर को अपनाना चाहिए रातली भोजन का त्याग जैनों की पहिचान है और प्रते कारिमें शावधानी रखनी चाहिए जैनों के हाँ दया और करणा का पलन इस रीत से होता है कि सबजी के भी यह तुकले करने हो तो यह नहीं कहा जाता कि सबजी काटो कहा जाता है सबजी सुधारो या सबजी विनारो ये दिया मुलक संस्कृति का दो तक है ये जैन धर्म की विशेश पहिचान है तो ये सार संचेप में मैंने बात की अनेकांत जैन दर्सन का हर्दा है जो विश्चो की जैन दर्सन की बड़ी देन है अनेकांत एक वह प्रक्रिया है जिससे हम एक दूसरे के वैचारी के संगर्थ को नश्ट कर सकते हैं सब एक दूसरे के मद्द समनवे बना करके चल सकते हैं सारे दंद और कलह को दूर करने का मार्ग हम अनेकांत के माध्धम से प्राप्ति कर सकते हैं तो ये सार संचेप में जेन धर्म के बारे में बताने की बाते हैं या आप इतनी बाते बताएं हमारे मूल आराद 24 ते ठंकर हैं हमारा जो मूल मंत्र है वो नमोकार मंत्र है नमोकार मंत्र मूल मंत्र ऐसा मंत्र जिसमें कोई भी जाक्षर नहीं जिसमें किसी विक्ति का कोई स्मरन नहीं अरहन, सिद्ध, आचार, उपाधाय और शादू ये गुन वाची शब्द है जो सिद्ध और साधना साधक आत्माओं का स्मरन है तो हम उनमें अरहन्त को, शिद्ध को, आचारी को, उपाधाय को और साधू को प्रणाम करते हैं ये हमारा मूर मंत्र है इस मंत्र की आराधना करते वे एक ही बात जैन धर्म में कहा गया है बंदे तद्गुन लब्दे हम गुनों की उपलब्दी के लिए ही हम किसी का बंदन या सतकार करते हैं हमारी दिष्टी पूरी तरह गुना नुरागी होनी चाहिए और गुनों की तरह हमारी दिष्टी होनी चाहिए ये जैन धर्म की विशेश पहिचान है जेह जर्म में जन्मना कर्म बवस्था ना मान कर कर्मना बवस्था मानी गई है और ये कहा गया है मनुष्य जन्मसे नहीं कर्मसे महान बनता है